और अब रुक करते हैं गुजरात की बाकी की खबरों का, जहां Makar Sankranti के मौके पर पतंग उत्सव की तैयारियां भी बड़ी जोरों पर चल रही हैं। कोरोना महामारी के बाद पहली बार इस साल इंटरनेशनल kite festival की शुरुआत हुई है। ये समारोह 8 जनवरी से 14 जनवरी के बीच अहमदाबाद समेत कई शहरों में होना है। यह आयोजन G20 की थीम पर होगा, जिसमें कई देशों के लोग शामिल होंगे। पतंग उत्सव की तैयारियों को लेकर अहमदाबाद से सूरत तक उत्साह का माहौल है और जोश हाई है।
रंग बिरंगी पतंग, अलग अलग थीम की पतंग, साउथ के सुपरस्टार से लेकर G20 print वाली पतंगों से सज चुका है बाजार। और इन सबके बीच pm modi की तस्वीर वाली पतंग का क्रेज सबसे अलग दिखाई दे रहा है।
पहले लोग गुजरात की पतंग मांगते थे, modi जी की पतंग है, modi की पतंग है क्या भाई हैं। अभी गुजरात के बाहर के ग्राहक भी modi जी के लोगों वाली पतंग मांगते हैं, तो उनका क्रेज ज़्यादा बढ़ा है,
modi जी वाली जो फोटो वाली जो पतंग रहेगी उसका अलग ही क्रेज़ है, वो सबसे ज़्यादा डिमांड में।
उसका अलग क्रेज है और दिन पर दिन बढ़ता जा रहा है। पहले हम यहाँ गुजरात में बेचते थे, अभी हमने माल हैदराबाद भेजा है, हैदराबाद भेजा, तुम्हारे कोल्हापुर भेजा है। जो modi की डिमांड फिर से आई कि उनके फोटो वाली पतंग हमको ज़्यादा चाहिए।
रंग बिरंगी अजूबी पतंगों के महोत्सव के लिए गुजरात तैयार है। 8 जनवरी से 14 जनवरी 2023 के बीच गुजरात के तमाम शहरों में अंतर्राष्ट्रीय पतंग महोत्सव का आयोजन किया जाएगा, जिसे लेकर लोगों में काफी उत्साह है।
उत्तरायण का अभी जो माहौल बना है इधर डबगरवाड़ में, हम लोग 10-15 दिन पहले ही पतंग की खरीदी करने आ जाते हैं, ताकि लास्ट टाइम इधर रश इतना रहता है कि अपनी बराबर पतंग मिलती नहीं है।
दरअसल कोरोना महामारी के चलते पिछले 2 साल से पतंग महोत्सव का आयोजन नहीं हो सका था। इस बार के पतंग महोत्सव की थीम G20 रखी गई है, जिसकी झलक भी गुजरात के बाजारों में दिखाई दे रही है। वहीं pm modi और चीते की तस्वीर वाली पतंग की डिमांड काफी ज्यादा बनी हुई है। साउथ के सुपरस्टार्स का जलवा भी अहमदाबाद के बाजार में दिखाई दे रहा है।
यहाँ पर आप देख सकते हैं तस्वीरों में ये कुछ पतंग रखी गई है। ये खंबात की पतंग है, गुजरात में ये बहुत ही ज़्यादा फेमस है। साथ ही modi हमेशा से, प्राइम मिनिस्टर narendra modi हमेशा से ही चर्चित और उनके जो फोटो वाली जो पतंग होती है वो काफ़ी ज़्यादा डिमांड में होती है। एक नई चीज़ आपको यहाँ पर इस साल देखने को मिली, ये देखिए पुष्पा जो मूवी आई थी उसका फोटो यहाँ पर आपको साफ नज़र आता है। साथ ही KGF का यानी कि साउथ इंडियन मूवीज़ का जो पूरा क्रेज़ है वो इस साल Makar Sankranti में देखने को मिल रहा है।
गुजरात पर्यटन निगम लिमिटेड की तरफ से आयोजित G20 की थीम पर इस साल अंतर्राष्ट्रीय पतंग महोत्सव अहमदाबाद में आयोजित किया जाएगा। G20 देशों के पतंग उड़ाने वाले और दुनिया भर से दूसरे प्रतिभागी इसमें हिस्सा लेने पहुंच रहे हैं। खबरों के मुताबिक इस साल पतंग के शौकीन एक ही समय में पतंग उड़ाकर गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड हासिल करने की कोशिश करेंगे।
रुख करेंगे सूरत का, जहां kite festival को मनाने के लिए जोरदार तैयारियां की जा रही हैं, क्योंकि इस बार गुजरात में बाजारों में पतंगों को लेकर कई ऑप्शंस भी मौजूद हैं, लेकिन इसमें भी खास हैं बरेली और pm modi, CM योगी की तस्वीर वाली पतंगें।
उत्तर भारत में Makar Sankranti और गुजरात में उत्तरायण 15 जनवरी एक बड़े मौके के तौर पर मनाया जाता है। गुजरात में इस दिन पतंग उड़ाने का चलन है, जिसके लिए बड़े बड़े kite festival किए जाते हैं। गुजरात में kite festival की तैयारियां अभी से शुरू हो गई हैं, बाजार सज चुके हैं। सूरत में इन दिनों पतंग की दुकानों में कई तरह के पतंगे बिक रही हैं। मांझा और पतंग लोगों को अपनी तरफ आकर्षित कर रहा है। यूं तो kite festival में एक से बढ़कर एक पतंगे देखने को मिलती हैं। बीते 2 बरस में जिस तरह कोरोना ने सभी कार्यक्रम पर ब्रेक लगा दी थी, माना जा रहा था कि इस साल वो ब्रेक हटने के बाद इस त्योहार में नया रिकॉर्ड बन सकता है। हालांकि इस बार बरेली की पतंगे बाजार में ज्यादा डिमांड में है। वैसे तो नेता, अभिनेता और क्रिकेटर्स की पिक्चर वाली पतंगों का क्रेज लोगों में ज्यादा होता है, लेकिन यहाँ इस बार pm modi और योगी की तस्वीर के साथ स्लोगन वाली पतंगे सुर्खियां बटोर रही हैं। हालांकि महंगे रॉ मटेरियल का असर कारोबार पर देखा जा रहा है।
देखो, अगले 2 साल जो गए हैं ना, तो कोरोना की वजह से थोड़ा मंद था, उसकी असर थी, पर लेकिन ये साल भी जो कोरोना का थोड़ा हाव है वो उसके चल रहा है, उसकी वजह से लोग को खरीदी करने आ रहे हैं, लेकिन सब संभाल के आ रहे हैं।
वैसे इस त्योहार की तैयारियां एक महीने पहले से ही हो जाती है, लेकिन इस बार कारोबार की रफ्तार थोड़ी धीमी है। नए साल में जनवरी के पहले हफ्ते ही लोगों का उत्साह ठंडा नजर आ रहा है।
मार्केट को देखो, ऐसा है कि अभी 10 दिन बाकी रहा है संक्रांति को, पर अभी कोई माहौल एकदम बना हुआ नहीं है। पिछले साल से अभी भी बहुत कम हो रहा है, 30-35% गिराकी हुई है अभी तक की। और।
pm modi की लोकप्रियता पर संदेह नहीं किया जा सकता। वैसे इसकी वजह भी है, वो खुद भी पतंगबाजी का शौक पूरा करते हुए कई बार देखे गए हैं। हालांकि इस साल को लेकर अभी तक ये साफ नहीं है कि वो पतंग उड़ाएंगे। Bureau report.